Hello everyone, welcome back to Let's Learn Everyone. स्वागत करती हूँ आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Let's Learn Everyone पर, जहाँ आप सीखते हैं Vocabulary और करते हैं अपनी English को इम्प्रूव। आज के वीडियो में लेकर आई हूँ 15 very useful English phrases for everyday use, जिन्हें आप अपनी रोज़ाना की बातचीत में इस्तेमाल कर सकती हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करें अगर अभी तक नहीं किया है, आप नए हैं चैनल पर तो, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और शेयर करें। फर्स्ट फ्रेज है by all means. By all means का मतलब होता है अवश्य, ज़रूर, निश्चित रूप से या निसंदेह। You can say this for giving permission to someone in polite way. मतलब किसी को पोलाइट वे में परमिशन देने के लिए हम इस फ्रेज़ का यूज़ करते हैं। जैसे हमसे किसी ने कोई चीज़ मांगी या हमसे कोई परमिशन मांगी तो हम उससे हाँ बोलने के लिए या पोलाइट वे में उससे हाँ करने के लिए इस फ्रेज़ का यूज़ कर सकते हैं। एग्जाम्पल है by all means you can take our car. किसी ने आपसे कार मांगी तो आप बोलेंगे ज़रूर आप हमारी कार ले सकते हैं। Next phrase is a bit much. A bit much का मतलब होता है थोड़ा ज़्यादा, बहुत ज़्यादा या ज़्यादती, अनुचित या गलत। मतलब कोई आपसे ऐसी डिमांड करता है जो कि अनुचित होती है या गलत होती है तो उसे बोलते हैं ज़्यादती। तो वहाँ पर अ बिट मच फ्रेज का यूज़ कर सकते हैं। You can say this if you think something is not fair. जब आप सोचते हैं कि कोई चीज़ फेयर नहीं है या कोई चीज़ अनुचित है तो आप इस फ्रेज़ का यूज़ कर सकती हैं। एग्जाम्पल है it is a bit much expecting me to gift my new diamond necklace to you. मुझे अपना नया हीरे का हार आपको उपहार में देने की उम्मीद थोड़ी ज़्यादा है, या ये उम्मीद गलत है या ज़्यादती है कि मैं अपना डायमंड का नया नेकलेस आपको गिफ्ट कर दूं। तो अ बिट मच मतलब थोड़ा ज़्यादा। नेक्स्ट है by and by. By and by का मतलब होता है बाद में, क्रमशः या धीरे धीरे। It is used for a future time और occasion which will happen after a short period. ये फ्यूचर में होने वाले किसी इवेंट के लिए या टाइम के लिए हम यूज़ करते हैं जो थोड़े समय बाद होने वाला है या थोड़े समय बाद होगा। एग्जाम्पल है you will get used to live without your phone by and by. आपको धीरे धीरे अपने फ़ोन के बिना रहने की आदत हो जाएगी। मतलब कि आपको भविष्य में धीरे धीरे फ़ोन के बिना रहने की आदत हो जाएगी। तो इस तरह की सिचुएशन में हम बाय एंड बाय का यूज़ कर सकते हैं, जिसका मतलब होता है बाद में या धीरे धीरे। नेक्स्ट है at the time. At the time का मतलब होता है उस समय, तब, एक विशेष अवधि में या एक विशेष समय पर।
Used at a particular moment or period in the past. इस फ्रेज का यूज़ हम पास्ट में हुए किसी मोमेंट के लिए या किसी टाइम के लिए करते हैं। जैसे I was busy with my office work at the time when you called me. जब आपने मुझे फ़ोन किया उस समय मैं अपने ऑफिस के काम में व्यस्त थी। तो ये पास्ट की बात है कि जब आपने मुझे फ़ोन किया था तब मैं ऑफिस के काम में व्यस्त थी। तो एट द टाइम का मतलब होता है उस समय या तब। अगला फ्रेज हमारी लिस्ट में एट टाइम्स। एट टाइम्स का मतलब होता है कभी कभी, यदा कदा, समय समय पर। मतलब कोई चीज़ जो रेगुलर ना होकर ओकेशनली होती है या कभी कभी होती है, तो उसको डिस्क्राइब करने के लिए हम एट टाइम्स का यूज़ करते हैं। एग्जाम्पल है my husband helps me in domestic chores at times. मेरे पति कभी कभी घर के कामों में मेरी मदद करती है, मतलब हमेशा नहीं करती हैं, समय समय पर या कभी कभी करती हैं। तो एट टाइम्स मतलब कभी कभी या समय समय पर। अगला फ्रेज है in the red. In the red का मतलब होता है हानि में, नुकसान में या कर्ज में। This phrase is used for a business or a person who is losing money or is in debt. इस फ्रेज का यूज़ हम उस सिचुएशन में करते हैं जिसमें कोई बिजनेस या कोई पर्सन कर्ज में होता है। एग्जाम्पल है the company has been in the red for the last six months. Company पिछले छः महीने से कर्ज में है या नुकसान में है। अगला फ्रेज है in the black. In the black in the red का अपोजिट है या एंटोनिम है। इन द ब्लैक का मतलब होता है फ़ायदे में, मुनाफे में या लाभ में। Used for a business or a person who is earning more money than it spends or is in profit. कोई व्यक्ति या कोई बिजनेस जो प्रॉफिट में है या फिर जो अपने खर्चे से ज़्यादा पैसे कमा रहा होता है, उसके लिए हम इन द ब्लैक फ्रेज का यूज़ करती हैं। एग्जाम्पल है she is working very hard for being in the black. वह मुनाफे में रहने के लिए या फ़ायदे में रहने के लिए या लाभ में रहने के लिए बहुत मेहनत कर रही है। तो इन द ब्लैक मीन्स फ़ायदे में। नेक्स्ट है in a row. In a row का मतलब होता है लगातार, बिना रुके, बिना अंतराल के या अविराम, मतलब कि कोई काम जो कंटिन्यूसली हो रहा है। This phrase is used when something happens one after another without a break. Example है it has been raining for three days in a row. लगातार तीन दिनों से बारिश हो रही है या बिना रुके तीन दिन से बारिश हो रही है, तीन दिन से बिना रुके बारिश हो रही है, कुछ भी बोल सकते हैं। अगला फ्रेज है time and again. Time and again का मतलब होता है बार बार, बहुत बार, कई बार या अनेक बार। This phrase is used for something that happens repeatedly. मतलब कि कोई चीज़ या कोई काम जो बार बार होता है, रिपीटेडली होता है, उसके लिए हम टाइम एंड अगेन फ्रेज का यूज़ करते हैं। एग्जाम्पल है I tell my children time and again to switch off the fan before leaving the room. कमरे से बाहर निकलने से पहले पंखा बंद करने के लिए मैं अपने बच्चों से बार बार कहती हूँ, मतलब रिपीटेडली कहती हूँ या कई बार कहती हूँ। तो आपको समझ में आ गया होगा कि टाइम एंड अगेन का हम यूज़ किस सिचुएशन में कर सकते हैं। अगला फ्रेज़ है most of all. Most of all का मतलब होता है सर्वाधिक, सबसे ज़्यादा या दूसरी चीज़ों से ज़्यादा। This phrase is used for something that is of greatest importance और more than any other thing. इस फ्रेज़ का यूज़ हम कंपैरिजन करने के लिए कर सकते हैं। जैसे अगर हम दो चीज़ों को कंपैरिजन करते हैं तो एक चीज़ जो ज़्यादा महत्वपूर्ण है उसके लिए हम मोस्ट ऑफ ऑल फ्रेज़ का यूज़ कर सकते हैं। एग्जाम्पल से क्लियर करते हैं। I miss my home town, most of all I miss my childhood friends. मुझे अपने होम टाउन की याद आती है, सबसे ज़्यादा मुझे अपने बचपन के दोस्तों की याद आती है। मतलब मुझे अपने होम टाउन में और चीज़ों की तो याद आती है, लेकिन सबसे ज़्यादा मुझे अपने बचपन के दोस्तों की याद आती है। तो यहाँ पर दोस्तों का और चीज़ों से कंपैरिजन हुआ है। अगला फ्रेज़ है then again या there again. इसका मतलब होता है फिर भी, ऐसा होने पर भी या इस पर भी। दोनों फ्रेजेस का सेम ही मीनिंग है, फिर भी, ऐसा होने पर भी या इस पर भी। These phrases are used when you have had a new thought that is different from the first one. In phrases का यूज़ हम तब करते हैं जब हमारे पास दो थॉट होते हैं या हमारे माइंड में दो थॉट होते हैं, दो बातें हमने बोली होती हैं जो कि एक दूसरे से बिल्कुल अलग होती हैं। एग्जाम्पल है the dress is very beautiful but then again it is expensive. Dress बहुत सुंदर है लेकिन फिर भी यह महंगी है। तो यहाँ पर दो बातें हैं, ड्रेस सुंदर भी है और महंगी भी है, तो इसलिए हमने यहाँ पर then again या फिर there again का भी हम यूज़ कर सकते थे। अगला फ्रेज़ है cut and dry. Cut and dry का मतलब होता है स्पष्ट या साफ। Used for something that is clear, simple and easy to understand. मतलब कोई चीज़ जो बिल्कुल क्लियर है, सिंपल है और समझने में बहुत ही ज़्यादा आसान है, उसके लिए हम कट एंड ड्राई का यूज़ करते हैं। एग्जाम्पल है he is unable to find any cut and dried solution of his problem. वह अपनी समस्या का कोई स्पष्ट या साफ समाधान नहीं ढूंढ पा रहा है। तो कट एंड ड्राई मतलब स्पष्ट या साफ। अगला है cut the cord. Cut the cord का मतलब होता है आत्मनिर्भर होना, खुद पर निर्भर होना या दूसरों पर निर्भर होना बंद करना। This phrase is used for ending connection with someone और to stop depending on their support. इस फ्रेज का यूज़ हम उस सिचुएशन में करते हैं जब हम पहले तो किसी पर डिपेंडेंट होते हैं, लेकिन बाद में उससे कनेक्शन तोड़ देना या फिर उसके ऊपर डिपेंड होना बंद कर देना, तो इस सिचुएशन में हम कट द कॉर्ड का यूज़ करते हैं। एग्जाम्पल से क्लियर हो जाएगा, he should cut the cord and stop depending on his parents for financial support. उसे वित्तीय सहायता या फाइनेंशियल सपोर्ट के लिए अपने माता-पिता पर निर्भर रहना बंद कर देना चाहिए। मतलब फाइनेंशियल सपोर्ट के लिए अपने माता-पिता से कनेक्शन ख़त्म कर देना चाहिए। Hit and miss. Hit and miss का मतलब होता है लापरवाही से किया गया काम, मतलब कि तुक्का मारना, जिसको हम बोलते हैं तुक्का मारना, या फिर कोई ऐसा काम जिसकी सफलता पक्की ना हो या सर्टेन ना हो या अनप्रडिक्टेबल हो। एग्जाम्पल से क्लियर करते हैं, दो एग्जाम्पल लिए मैंने। फर्स्ट एग्जाम्पल है farming can be very much a hit and miss affair. खेती बहुत तुक्का मारने जैसा मामला हो सकता है या ऐसा मामला हो सकता है जिसकी सफलता पक्की नहीं होती है, क्योंकि बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं जिन पर फार्मिंग डिपेंड होती है, जैसे कि वेदर। वेदर फार्मिंग को बहुत ज़्यादा अफेक्ट करती है। नेक्स्ट एग्जाम्पल है he has written hit and miss answers of the exam questions. उसने परीक्षा के प्रश्नों के लापरवाही से उत्तर लिखे या तुक्का मारा है। नेक्स्ट फ्रेज है in this day and age. In this day and age का मतलब होता है आजकल या वर्तमान समय में। It means at the present और मॉडर्न टाइम। इसका मीनिंग तो आपको ऑलरेडी समझ में आ गया होगा। एग्जाम्पल देखते हैं, computers are essential to getting work done quickly and efficiently in this day and age. आजकल जल्दी और कुशलता से काम करने के लिए कंप्यूटर ज़रूरी है या आवश्यक है। तो in this day and age मतलब आजकल। तो ये था आज का वीडियो जिसमें मैंने कोशिश की है आपके साथ कुछ डेली यूज़ फ्रेजेस शेयर करने की, जो कि आपके एवरीडे कॉन्वर्सेशन के लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेंगे। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। एक बार फिर से रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करें। जल्दी लेकर आऊँगी एक और यूज़फुल वीडियो जो आपकी नॉलेज को इंक्रीज़ करेगी।